नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक शानदार वीडियो में। आज का यह टॉपिक है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके दैनिक जीवन से रिलेट करता है। यानी कि अगर बात करें तो पिछले कुछ दिनों से या कुछ वर्षों से कहें Heart attack की समस्या बहुत ज्यादा बढ़ गई है। बहुत ज्यादा आपको सुनने में आ रहा होगा कि भाई उसका जो मृत्यु है Heart attack के कारण हो गया, बड़े बड़े सेलिब्रिटी स्टार का मृत्यु जो है Heart attack के कारण हो गया। आप सभी लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे सभी जितने भी स्टार हैं इन सभी को आप भली भांति जानते होंगे। ये हैं आपके राजू श्रीवास्तव, ये हैं आपके सुशांत सिंह राजपूत और ये हैं आपके पुनीत राजकुमार। ठीक है, इन सभी लोगों का मृत्यु जो है Heart attack के कारण बताया गया है।
Comedian Raju Srivastav died today in Delhi over a month after he had suffered a cardiac arrest while he was working out in the gym. He was on the treadmill. He was just uh, 58 years old. Raju Srivastav was declared dead.
तो आखिर क्या वजह है, क्या रीजन है कि इतने बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, इतने बड़े-बड़े एक्टर जिनके पास धन दौलत पैसा की कोई कमी नहीं है, आखिर वो भी नहीं बच पा रहे हैं, तो आखिर क्या है Heart attack का माजरा? ठीक है, किस वजह से आता है, इससे कैसे बच सकते हैं, डेली रूटीन में हमको क्या सम्मिलित करना चाहिए, डेली रूटीन में क्या संशोधन करना चाहिए, क्या जिम जाना चाहिए अथवा नहीं। बहुत सारा ऐसा भी आया कि भाई कोई जिम में जाकर के बेहोश हो गया, उसका Heart attack आ गया, खाते खाते किसी का Heart attack आ जा रहा है, चल रहा है, दौड़ रहा है, पैदल चल रहा है, Heart attack आ जा रहा है, जिम में गया, जिम कर रहा है, Heart attack आ जा रहा है। तो क्या जिम मेन रीजन है? नहीं, इसका रीजन कुछ और है। क्या रीजन है बिल्कुल डिटेल्स के साथ आपको हम बताने वाले हैं, तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, और सबसे आश्चर्यचकित करने वाली बात यह है कि वैसे बड़े-बड़े लोग जिनके पास पैसा की कोई कमी नहीं है, 10 करोड़ लगेगा कि 100 करोड़ लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है उनके पास पैसा की, वो भी आखिर नहीं बच पा रहे हैं Heart attack से। तो आखिर क्या रीजन है? ठीक है, और अगर आपको हम बताएं तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ बड़े celebrity like actor Puneet Rajkumar. ठीक है, पुनीत राजकुमार देखिएगा यहाँ पे पुनीत राजकुमार जिनका जो निधन होता है 29 अक्टूबर 2021 को 46 वर्ष की अवस्था में हो जाता है। सबसे खास बात आपको बताएं, यह जो सिस्टम है, यह जो Heart attack आ रहा है, यह 25 से लेकर के 40, 25 से लेकर के 40 एज ग्रुप के लोगों में देखने को सबसे ज्यादा मिल रहा है। 25 से 40 एज ग्रुप के लोगों में सबसे ज्यादा देखने को मिल रहा है। तो आखिर क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है 25 से 40 के लोगों में? ठीक है, आखिर क्या वो ऐसा इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ तो होगा, आखिर छोटे को क्यों नहीं आ रहा है? तो कुछ तो ऐसा 25 से 40 के एज ग्रुप में होगा जिसके कारण इतना ज्यादा Heart attack देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए बेंगलोर में इनका निधन 29 अक्टूबर 2021 को 46 वर्ष की अवस्था में हो जाता है। ठीक उसी प्रकार से एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला, इनको किसी पहचान की मोहताज नहीं है, आप सभी लोग इन्हें जानते होंगे, भली भांति जानते होंगे। एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला जिनका जो निधन है 2 सितंबर 2021 को 40 वर्ष की अवस्था में मुंबई में हो जाता है, ठीक है, 40 वर्ष की अवस्था में। पता है बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं ना कि कोविड का जो वैक्सीन लिया है इसके कारण शायद नहीं हो पा रहा है ऐसा, कोविड का जो वैक्सीन लिया है शायद इसी के कारण तो Heart attack नहीं आ रहा है, तो क्या मेन रीजन क्या है उसको हम लोग समझेंगे। उसी प्रकार से एक्टर इंद्र कुमार 28 जुलाई 2017 को इनको मुंबई में 43 वर्ष की आयु में इनका देहांत हो जाता है Heart attack की वजह से। जितने भी हम सारे बता रहे हैं सब Heart attack के कारण मरे हैं। उसके बाद रीमा लागू, रीमा लागू 17 मई 2017 को मुंबई के धीरू भाई अंबानी हॉस्पिटल में इनका देहांत बता दिया जाता है और वो जो रीजन था वो था Heart attack. राजू श्रीवास्तव बहुत सारे फिल्मों में इनको देखे होंगे, एक सुपर कॉमेडियन स्टार जो कि अपने बातचीतों से, एक्टिंग से हंसाते रहते थे लोगों को। बेचारा इनका निधन जो 21 सितंबर 2022 को Heart attack की वजह से हो जाता है। और ठीक उसी प्रकार से राज कौशल 30 जून 2021 को इनका भी निधन Heart attack के कारण हो जाता है। और यह कोई लिस्ट जो है बस इतना सीमित ही नहीं है, यह जो लिस्ट है बस 5-6 लोगों का तक ही सीमित नहीं है, यह बहुत लंबा चौड़ा लिस्ट है, बहुत लंबा चौड़ा लिस्ट है। कैसे देखिए, यहां पर कुछ दिन पहले का एक खबर छपा है, मात्र कुछ दिन पहले का है और एक बहुत जाने माने वेबसाइट से हम ये उठाए हैं। यहां पर दिख रहा होगा इंडिया टाइम्स, इंडिया टाइम्स बहुत बड़ा अखबार है, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा अखबार है। इसमें क्या खबर छपा था कि देख लीजिए, दस सौ बावन, one zero five two, दस सौ बावन percent died of heart attack in Gujarat, one thousand fifty two percent died of heart attack in Gujarat in the last 6 months with 80% of the decrease in the 11 to 25 year age group, right? इसका मतलब हो गया कि पिछले 6 महीनों में, लास्ट 6 मंथ में, सिर्फ गुजरात का आंकड़ा बता रहे हैं आपको, लास्ट 6 मंथ में गुजरात में जो दस सौ बावन पीपल का, दस सौ बावन पीपल का जो Heart attack से जो है मृत्यु हो जाता है। गुजरात की बात है, लास्ट 6, पिछले 6 महीनों में सिर्फ गुजरात में दस सौ बावन लोगों से अधिक लोगों का Heart attack की वजह से मृत्यु हो जाता है। और जिनका एज ग्रुप जो था 11 से 25 का था, कितना था, 11 से 25 तक का था। उसी प्रकार 2022 का डाटा आता है, उसी प्रकार से 2022 का डाटा आता है कि ओवर बत्तीस हजार चार सौ संतावन, बत्तीस हजार, समझ रहे कितना बड़ा आंकड़ा है, बत्तीस हजार आंकड़ा, बत्तीस हजार पीपल जो है Heart attack से मरे हैं 2022 में। यानी कि पूरे 2022 में पूरे भारत की बात हो रही है, यानी कि 2022 में जो है कुल बत्तीस हजार से ज्यादा लोग Heart attack के कारण मर गए हैं। तो आखिर ये जो डाटा है इतना क्यों बढ़ रहा है? ठीक है, बहुत ज्यादा बड़ा डाटा होता है, बत्तीस हजार सिर्फ Heart attack की वजह से, बहुत बड़ा डाटा होता है। तो सिर्फ Heart attack की वजह से बत्तीस हजार लोग मर जा रहे हैं, तो आखिर इसके पीछे का कुछ तो बड़ा रीजन होगा भाई, है ना, कुछ बड़ा रीजन होगा। तो अब इस रीजन को समझते हैं कि आखिर Heart attack आता क्यों है, राइट। Heart attack आता क्यों है? देखिए, हमारे शरीर में या फिर मानव शरीर में जो है दो प्रकार के नस होते हैं और बहुत सारे नस होते हैं। एक होता है आर्टरीज, एक होता है वेनस, ठीक है, आर्टरीज और वेन्स। तो आखिर ये माजरा क्या है, इसको समझने के लिए हम लोग देखेंगे जिस प्रकार से जिस प्रकार से गाड़ी में या गाड़ी को चलने के लिए पेट्रोल की जरूरत पड़ती है, है ना। अगर गाड़ी में पेट्रोल नहीं है तो बताइए कि गाड़ी चलेगी अथवा नहीं चलेगी? बोलेंगे कि भाई नहीं चलेगी। तो जिस प्रकार से जिस प्रकार से गाड़ी को चलने के लिए पेट्रोल की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से मानव शरीर को चलने के लिए मानव शरीर को चलने के लिए प्रोटीन्स, फैट्स, विटामिन, मिनरल वगैरह वगैरह की आवश्यकता होती है। और जिस प्रकार से आप लोग देखते होंगे कि अगर टंकी, घर में अगर टंकी बैठाया जाता है और नल लगाया जाता है तो पाइप में जो है पानी का आवागमन होता है, राइट, पानी का आवागमन होता है। ठीक उसी प्रकार से हमारे शरीर के जो नस पाए जाते हैं, नस आप लोग समझ रहे होंगे, जब कोई आप बीमार पड़ते होंगे तो डॉक्टर वगैरह जो होंगे आपके हाथ में नस खोजते हैं सुई देने के लिए, है ना। तो नस में जो है हमारे खून का संचार होता रहता है, ब्लड का, ठीक है, ब्लड का संचार होता है, ब्लड टिश्यू है, है ना, ब्लड टिश्यू का संचार होता रहता है। तो होता रहता है तो भाई ठीक है, अभी तक तो ठीक चल रहा है सब कुछ। लेकिन अब यहाँ पे मेन समझने वाली बात है, देखिए समझने वाली बात यह है कि धीरे धीरे Heart attack आता कैसे है। धीरे धीरे आपके आर्टरीज में आर्टरीज ब्लॉक होने लगते हैं। जैसे ये जो है आपका आर्टरीज है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पर फैट्स जमना शुरू हो गया है, राइट। इसको हम दूसरे पेन से इंडिकेट करते हैं। यहाँ पे जो है फैट जमना शुरू हो गया है, आपको येलो कलर का कुछ दिख रहा होगा। यहाँ पर धीरे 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 आर्टरीज में जो है फैट जमना शुरू हो जाता है और यही रूप अगर कुछ और बढ़ जाता है तो उसके बाद इस प्रकार से स्थिति कुछ हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए फैट बढ़ गया है पूरा, है ना, यहाँ पर देख लीजिए। धीरे धीरे क्या हो रहा है, आर्टरीज ब्लॉक हो रहे हैं, यानी कि खून अगर इधर से जाएगा तो भाई जाएगा कहाँ, आर्टरीज तो ब्लॉक हो रहे हैं, ठीक है। और एक समय ऐसा आता है, एक समय ऐसा आता है कि खून का आवागमन हमारे हार्ट तक, खून का आवागमन हमारे हार्ट तक नहीं हो पाता है और इस वजह से जो है यहाँ पर देख सकते हैं फैट जमा हो गया है और पूरे शरीर का खून हार्ट तक आता है और हार्ट फिर से उसको रिफ्रेश करके मारता है पूरे शरीर में। जैसे आपको हम बताएं कि पानी का टंकी, पानी को टंकी भरने के लिए सबसे पहले मोटर से टंकी में ले जाया जाता है, फिर टंकी से पूरे जितने घर में नल लगे हुए हैं सभी ओर उसका प्रेशर दिया जाता है, राइट। उसी प्रकार से हमारा शरीर होता है। तो यहाँ पर जो है खून का जब आवागमन नहीं होगा तो फिर क्या होगा? ऐसी स्थिति में जब हम लोग दौड़ते हैं, जब हम लोग जिम जाते हैं, जब हम लोग पैदल चलते हैं या फिर किसी भी प्रकार की एक्टिविटी करते हैं, तो हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है, ब्लड प्रेशर यानी कि रक्त संचार, रक्त संचार यानी कि रक्त का आवागमन, खून का जो आवागमन होता है वो तेज हो जाता है, है ना। ब्लड प्रेशर जो है वो हाई हो जाता है, तेज हो जाता है। जैसे आप लोग अगर दौड़ेंगे तो लगेगा कि पूरा एकदम जैसे उस टाइप से एकदम जल्दी जल्दी धड़कने लगता है, है ना। तो रक्त का आवागमन तेज हो जाता है और इस वजह से जो है, इस वजह से जो है प्लेक जो क्या होते हैं वो फट जाते हैं। एक्चुअली जब खून का आवागमन यहाँ तेज हो रहा है लेकिन यहाँ पर कोई स्पेस है नहीं, तो ये जो प्लेक है ना, ये जो प्लेक है ये फट जाते हैं और फटने के उपरांत लोगों की मृत्यु हो जाती है, लोगों की मृत्यु हो जाती है। और इस पूरे सिस्टम को नाम दिया जाता है heart attack. Heart attack, heart तक खून नहीं पहुंच पाता है और अंततः मानव की मृत्यु हो जाती है। ये तो हो गया रीजन। डिटेल्स में अगर वीडियो देखना है कि Heart attack कैसे आता है तो भाई हम तो डॉक्टर हैं नहीं, हम आपको ऐसे ही बता रहे हैं, हम एक बेसिक जानकारी दिए हैं कि Heart attack कैसे आता है। हम एक डॉक्टर नहीं है, कोई सर्जन का वीडियो आप देख लीजिएगा ना, आपको भली भांति समझ में आ जाएगा, है ना। वो थ्री डी एनिमेशन की मदद से आपको समझाने का प्रयास करते हैं। तो हम आपको बेसिक चीज बताएं कि Heart attack कैसे आता है। अब इसका उपाय यानी कि इसका बचाव क्या है। तो भाई बचाव के लिए तो अगर हम तो ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि अगर जिसको हार्ट की बीमारी है, Heart attack आता है तो उसको हम ठीक कर देंगे, ऐसा तो हम दावा नहीं कर रहे हैं। लेकिन क्या सावधानियां बरतनी चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बचाव तो हम नहीं कर सकते कि भाई उसको हम बचा लेंगे, लेकिन हम लोग को Heart attack ना आए इसके लिए क्या सावधानियां बरत सकते हैं ये हम जरूर बता सकते हैं। तो सावधानियां में देखिए, Heart attack यानी कि चर्बी, मेनली तो वही था ना जी, चर्बी जम जाता था, है ना, प्लेक जमा हो जाता था, देख सकते हैं। तो चर्बी कह सकते हैं, फैट्स कह सकते हैं। तो एक्चुअली सबसे मेन चीज होता है चीनी, ये जो है आपका शुगर है। क्या है? शुगर, ठीक है। सबसे पहले शुगर को अवॉइड करें, हम बस सावधानियां बता रहे हैं। सबसे पहले चीनी की मात्रा को बिल्कुल कम कर दें। जैसे आप लोग मिठाई खाते होंगे, चाय पीते होंगे, या फिर बहुत सारे लोगों का आदत होता है भाई चीनी ही खा लेते हैं, तो इन सब चीजों से बचें, है ना, इन सब चीजों से बचें, क्योंकि बहुत ही खराब चीज है। इसको व्हाइट पॉइजन के नाम से बोला जा, बताया जाता है। व्हाइट पॉइजन पता है आपको? व्हाइट पॉइजन के नाम से इसे जाना जाता है, है ना। चीनी को व्हाइट पॉइजन के नाम से जाना जाता है। तो चीनी का सेवन ज्यादा ना करें, ये मैं नहीं बोल रहा कि बिल्कुल मत खाइए, खाइए, लेकिन उसका एक लिमिटेशन होना चाहिए, उसका एक बाउंडेशन होना चाहिए। दूसरा आता है आपका नमक। हाँ हाँ वही नमक जो आप डेली यूज करते हैं, नमक बिल्कुल अपने मात्रा अनुसार। बहुत सारे लोगों का ये होता है ना कि खाना के साथ बहुत ढेर मात्रा में नमक लेते हैं, उसको अलग से खाते हैं। बिल्कुल ऐसा मत करिए, खाना में थोड़ा कम ही नमक खाइए लेकिन ज़्यादा सेवन मत करिए। और तीसरा जो सबसे घटिया कह सकते हैं वो है आपका मैदा। मैदा, आप बोलेंगे कि सर मैदा क्यों, मैदा भी तो गेहूं से ही बनता है और आटा भी गेहूं से बनता है, इसका मतलब हम डायरेक्टली बोले तो हम रोटी भी ना खाएं? नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपका कहना सही है कि मैदा जो है वो गेहूं से बनता है और आटा भी गेहूं से बनता है, लेकिन इस दोनों में अंतर क्या होता है ना कि आटा जो है ना वो गेहूं में इसका कोई ये नहीं किया जाता है कि इसमें से फैट निकाल लिया गया, विटामिन निकाल लिया, प्रोटीन निकाल लिया, कार्बोहाइड्रेट सब निकाल लिया जाता है, ऐसा नहीं है। आप गेहूं को ले जाते हैं, पिसवा के डायरेक्टली खाते हैं, लेकिन मैदा को जो है बनाने के लिए इसमें कोई भी पोषक तत्व नहीं रखा जाता है, बल्कि इसमें और कुछ मिलाया जाता है ताकि इसका जो सफेदीकरण है ना वो बिल्कुल अच्छे तरीके से हो, राइट, बिल्कुल अच्छे तरीके से हो। और यह जो है यही जो है हमारी आंतों में जाके सट जाती है, यही जो है हमारी आंतों में जाके सट जाती है, और जिस कारण से भी लोगों का देहांत हो जाता है, लोगों की मृत्यु हो जाती है। तो सावधानियां इन चीजों को और इसी प्रकार से बहुत सारी चीजें हैं। अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए, अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए ना तो आप प्लीज हमें कमेंट करें कि सर इस पे हमें डिटेल वीडियो चाहिए कि और क्या-क्या चीजें हैं जिससे Heart attack आ सकते हैं या फिर इसके लक्षण दिख सकते हैं, तो हम एक डिटेल वीडियो लाएंगे सिर्फ सावधानियां के ऊपर, है ना। तो अगर आपको चाहिए तो आप बता देना हमें कमेंट करके, उस पर हम एक डिटेल वीडियो लाने का प्रयास करेंगे। तो आप सभी लोगों ने देखा कि Heart attack कितना खतरनाक होता जा रहा है हमारे टाइम में, कि भाई 2022 में यानी कि एक साल की अवधि में जो बत्तीस हजार लोग हैं, बत्तीस हजार से ज्यादा ही लोग जो हैं वो सिर्फ Heart attack के कारण मर रहे हैं। बहुत बड़ा रेशियो होता है भाई साहब। तो हमने छोटी सी चीजों को रखने का प्रयास किया और अपने तरफ से हम भरपूर कोशिश किए हैं कि आप लोग समझें इन चीजों को। अगर थोड़ा बहुत खामियां रह गई है तो उसके लिए मैं आपसे माफी चाहता हूं। और अगर आप बताएं कि हमें सावधानियां के ऊपर, बचाव के ऊपर डिटेल में वीडियो चाहिए, फिर मैं वो भी आपके साथ लाने का प्रयास करूंगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।